गुस्से में सुप्रीम कोर्ट, चुनावायों को फटकारा, वीवी पैट पर हो गया बड़ा खेल नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ शृष्टी श्रिवास्तप लोग सभा चुनावों के नस्दीक आते-ाते, कभी EVM तो कभी वीवी पैट का मुद्दा गर्माता जा रहा है चुनावी महौल के बीच सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत एहम मामले पर सुनवाई हुई ना सिर्फ सुनवाई हुई बलकि कोर्ट ने केंदर सरकार के साथ-साथ चुनावायों के सवाल पूछा है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सीधा-सीधा टिपड़ी की गई कि वीवी पैट पर्चों की पूरी गिनितिक कराई जाए इसी के साथ कोर्ट ने एक नोटिस भी जारी किया है दरसल सुप्रीम कोर्ट के वकील और कारकरता अरुन कुमार अगरवाल ने कोर्ट में याचिका लगाई थी उन्होंने इस याचिका की जरीए वीवी पैट पेपर पर्चों के जरीए सिर्फ पार्च रैंडम रूप से चैनित इवियम के सत्यापन के मौझूदा चलन के विपर्ट चुनावों में वीवी पैट पर्चों की पूरी गिनितिकी मांग की है इसी याचिका के आधार पर सुप्रीम कोट ने नोटिस भी जारी किया है और जवाब मांगा है आपको वीवी पैट की मौझूदा स्थितियों के बारे में बता देते हैं मौझूदा स्थिति में वीवी पैट पर्चियों के माध्यम से कोई भी पाच सेलेक्टेड इवियम को मान सकता है इसी को लेकर आरुन को दिक्कत थी जिसकी वज़े से उन्होंने याचिका लगाई उनका मानना है कि आखर पाच पर्चियों के अधार पर कोई चीज कैसे तैकी जा सकती है सारे के सारी पर्चियों का मिलान होना चाहिए बात करें अगर वीवी पैट की तो वीवी पैट एक इंडिपेंडेंट वोट सत्यापन प्रनाली है जो वोटर को ये दिखाता है कि उसका वोट सही ढम से डला है या नहीं वीवी पैट के जरी ये भी दिखता है कि आपने जिसके नाम पर मोहर लगाई वही सिलेक्ट हुआ है या नहीं कोई और तो नहीं जाहिर है अगर सारी पर्चियों का मिलान किया जाएगा तो चुनाव को और जादा निस्पक्ष होने की तरफ लेकर जाएगा इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि अगर EVM के साथ किसी तरह का कोई विवाद होता है तो फिर परची के साथ उसका मिलान करके चुनावों की निस्पक्षता को बरकरार रखा जा सकता है विवी पैट का मतलब है वोटर वरिफाइबल पेपर ओडिट ट्रायल विवी पैट के जरिये वोटर जब वोट डाल देता है तो तुरंत एक कागस की परची बनती है ये परची वोटर को दिखाती है कि उन्होंने जिस उम्मिद्वार को वोट दिया है उसी पर गया है सबसे पहले विवी पैट का इस्तमाल नागा लैंड चुनाओ की दौरान साल 2013 में हुआ था सुप्रेम कोट के तरफ से अप केंडर सरकार और चुनाओ आयोक से जवाब मांगा है देखना होगा इस पर क्या जवाब दिया जाता है फिलहाल आप इस खबर पर क्या रहे रखते हैं हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दे